नमस्कार, श्रीमती मोहरी देवी तापड़िया कन्या महाविद्यालय जसवंतगढ़ के इस यूट्यूब चैनल पर मैं प्रवक्ता हनुमान मल शर्मा आप सभी विद्यार्थियों का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। प्यारे विद्यार्थियों, बीए प्रथम वर्ष की कक्षा में हिंदी साहित्य विषय के अंतर्गत हिंदी भाषा व साहित्य का इतिहास जो आपका द्वितीय प्रश्न पत्र है उसमें एक महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरों को हम देख रहे हैं। प्यारे विद्यार्थियों, इस प्रश्न पत्र में हम हिंदी साहित्य का इतिहास है वो हम उससे संबंधित जो महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर है उनको देख रहे हैं। तो हिंदी साहित्य का काल विभाजन करते हुए इससे संबंधित प्रमुख मतों की समीक्षा कीजिए। यह प्रश्न हमारा विगत वीडियो से चल रहा है। तो हम काल विभाजन कर रहे हैं और साथ ही साथ विभिन्न विद्वानों के काल विभाजन के साथ साथ उनकी जो समीक्षा है वो भी हम देख रहे हैं। तो प्यारे विद्यार्थियों, आज हम देखते हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का काल विभाजन, जो कि आचार्य हिंदी साहित्य का इतिहास है। इसमें प्यारे विद्यार्थियों शुक्ल जी का जो मत है वो सबसे ज़्यादा प्रमाणिक माना जाता है। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने हिंदी साहित्य के इतिहास का काल विभाजन किस प्रकार से किया है, चलिए अब हम देखते हैं। देखिए प्यारे विद्यार्थियों, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का काल विभाजन। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का काल विभाजन देखिए। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने एक और मानव मनोविज्ञान, महत्वपूर्ण बात है, एक और तो शुक्ल जी ने मानव मनोविज्ञान के आधार पर तथा दूसरी ओर प्रत्येक काल की साहित्यिक प्रवृत्तियों के आधार पर हिंदी साहित्य के काल विभाजन तथा नामकरण का प्रयास किया। देखिए, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने जो इस कारण से ज़्यादा प्रमाणिक माना जाता है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने एक तो मानव मनोविज्ञान के आधार पर काल का निर्धारण किया, दूसरी बात यह है कि उन्होंने जो प्रत्येक काल, आदिकाल, भक्ति काल, रेती काल और जो आधुनिक काल है, इस काल की प्रत्येक काल की जो साहित्यिक प्रवृत्तियां थी, साहित्यिक जो विशेषताएं थी, उनके आधार पर तो दो चीज़ों को जोड़ा, एक तो मानव विज्ञान को, दू, दू, मानव मनोविज्ञान को, और दूसरा इन्होंने साहित्यिक प्रवृत्तियों के आधार पर काल विभाजन किया और नामकरण किया। तो इसीलिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का जो मत है वो ज़्यादा प्रमाणिक माना जाता है। तो प्यारे विद्यार्थियों, इस संदर्भ में अब हम जानकारी लेते हैं कि उन्होंने हिंदी साहित्य का इतिहास लिखा। किसने लिखा? आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने हिंदी साहित्य का इतिहास लिखा, जो मूल रूप में काशी नागरिणी प्रचारिणी जो सभा है, काशी नागरी प्रचारिणी जो सभा है, उसके द्वारा प्रकाशित हिंदी शब्द सागर, इन्होंने ग्रंथ लिखा था हिंदी शब्द सागर की भूमिका के रूप में लिखा था। इन्होंने ग्रंथ लिखा था हिंदी शब्द सागर, उसकी भूमिका के रूप में इन्होंने हिंदी साहित्य का इतिहास है वो लिखा, और ये जो काशी नागरी प्रचारणी सभा द्वारा प्रकाशित हुआ था, तो इसकी हिंदी शब्द सागर की भूमिका के रूप में लिखा गया था और उनके द्वारा किया गया काल विभाजन इस प्रकार से है। प्यारे विद्यार्थियों देखिए, तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने जो हिंदी साहित्य का इतिहास लिखा वो काशी नागरिक प्रचारणी सभा द्वारा प्रकाशित हुआ। और ये क्यों हुआ? ये हिंदी शब्द सागर, उनका जो ग्रंथ है हिंदी शब्द सागर, उसकी भूमिका के रूप में लिखा गया था। और प्यारे विद्यार्थियों, इसकी जो काल विभाजन है वो इस प्रकार से देखिए। पहला आदिकाल, जिनको इन्होंने वीर गाथा काल भी नाम दिया। तो आदिकाल यानी वीर गाथा काल, इनका जो समय है विक्रम संवत 1050 से लेकर तेरह सौ पिचहत्तर इस विक्रमी तक होता है। यानी इन्होंने आदिकाल या जिसको वीर गाथा काल इन्होंने नाम दिया आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने। तो इनका जो समय है विक्रम संवत है प्यारे विद्यार्थियों, ईस्वी सन नहीं है, विक्रम संवत है वो दिया हुआ है, ईस्वी सन बनाना है तो सत्तावन इसमें से घटा देना है। तो विक्रम संवत 1050 से 1375 विक्रमी तक ये आदिकाल था। दूसरा देखिए पूर्व मध्यकाल, पूर्व मध्यकाल को जिनको इन्होंने भक्तिकाल, भक्तिकाल में देखिए विक्रम संवत 1375 ईस्वी से पचहत्तर विक्रमी से लेकर के 1700 विक्रमी तक का समय था, ये भक्तिकाल का समय था प्यारे विद्यार्थियों। फिर देखिए उत्तर मध्यकाल, तो उत्तर मध्यकाल का जो समय है वो है विक्रम संवत 1700 से लेकर के 1900 विक्रमी तक। ये बहुत अच्छी प्रकार से आपको याद करना है आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का ये काल विभाजन। तो उत्तर मध्यकाल, उत्तर मध्यकाल को रीतिकाल, रीतिकाल जो नाम दिया गया है रीतिकाल, तो वो विक्रम संवत 1700 से लेकर के 1900 विक्रमी तक का समय था। प्यारे विद्यार्थियों, अगला था आधुनिक काल। आधुनिक काल जिनको गद्य काल नाम दिया गया, गद्य काल है वो विक्रम संवत 1900 से लेकर के अब तक जो चल रहा है वो गद्य काल है। तो इस प्रकार से आधुनिक काल, ये चार कालों में आदिकाल, पूर्व मध्यकाल, उत्तर मध्यकाल, आधुनिक काल, जिसको वीर गाथा काल, भक्ति काल, रीति काल और गद्य काल के नाम से जाना जाता है। वीर गाथा काल 1050 से 1375 विक्रमी, भक्ति काल 1375 से 1700 विक्रमी, रीति काल 1700 से लेकर 1900 विक्रमी और गद्य काल है वो 1900 से लेकर के अब तक है वो चल रहा है। तो प्यारे विद्यार्थियों, ये था आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी द्वारा निर्धारित काल विभाजन। अब चलिए इनके काल विभाजन की कुछ समीक्षा देख लेते हैं। हालांकि ये जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी को हम थोड़ा बड़े रूप में लेंगे, ठीक प्रकार से इसको समझेंगे। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का काल विभाजन की जो समीक्षा देखिए, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी द्वारा किया गया काल विभाजन एवं नामकरण। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने जो काल विभाजन किया या नामकरण किया वो हिंदी साहित्य के इतिहास लेखकों के द्वारा थोड़ा सा यानी किंचित रूप में परिवर्तन के साथ साथ ग्रहण किया जाता रहा है, क्योंकि इनको आधार मान लिया, यानी इन्होंने जो हिंदी साहित्य का इतिहास इन्होंने जो लिखा प्यारे विद्यार्थियों, तो वह मानव मनोविज्ञान के आधार पर और उस समय की तत्कालीन प्रत्येक युग की जो साहित्यिक प्रवृत्तियाँ थी उनको लेते हुए लिखा था, तो इसलिए ज़्यादा प्रामाणिक हम मान सकते हैं। तो इसीलिए इनके आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी द्वारा जो काल विभाजन दिया गया, वो नामकरण दिया गया प्यारे विद्यार्थियों, वो हिंदी साहित्य के इतिहास जो लेखक, जो परवर्ती और भी लेखक हुए, उन लेखकों के द्वारा थोड़ा सा परिवर्तन, किंचित परिवर्तन के साथ उनको ग्रहण किया जाता रहा है। किंतु उनके द्वारा किए गए वीर गाथा काल, उन्होंने जो वीर गाथा काल नाम दिया तथा रीति काल के संबंध में विद्वानों द्वारा काफी मतभेद प्रकट किया गया है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने जो वीर गाथा काल और रीति काल जो नाम दिया, इस नामकरण दिया गया और साथ ही साथ इसका जो समय निर्धारण किया गया, उसके संबंध में विद्वान एक मत नहीं है, विद्वानों के द्वारा काफी उसमें मतभेद प्रकट किया गया है। ठीक है, और ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी को भी उन्होंने क्या किया, एक तरह से चुनौती दी या इन्होंने इस बात को नहीं माना। वीरगाथा काल और रीतिकाल का जो नामकरण और नामकरण के साथ साथ इसमें जो समय निर्धारण किया गया उसमें विद्वानों में काफी मतभेद है। अब देखिए, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी द्वारा काल विभाजन करते हुए हिंदी के आदिकाल, हिंदी के आदिकाल के लिए दिए गए नाम वीर गाथा काल, इन्होंने आदिकाल को ही क्या नाम दिया गया था, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने वीर गाथा काल नाम दिया था। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी द्वारा काल विभाजन करते हुए हिंदी के आदिकाल के लिए दिए गए नाम वीर गाथा काल और इस नाम के विरोध में विद्वानों के मतभेद को हम निम्नांकित बिंदुओं से रेखांकित किया जा सकता है, यानी इन बिंदुओं के द्वारा हम समझ सकते हैं। तो वो बिंदु हम आगे अब लेंगे। तो प्यारे विद्यार्थी, यहाँ तक आपको ठीक प्रकार से समझ में आ गया होगा। तो शुक्ल जी ने, शुक्ल जी का जो काल विभाजन था वो मुख्य तौर से मानव मनोविज्ञान के आधार पर था और प्रत्येक काल की साहित्यिक प्रवृत्तियों के आधार पर काल विभाजन और नामकरण किया गया। और उन्होंने हिंदी साहित्य का इतिहास जो मूल रूप में लिखा, जो साहित्य का इतिहास लिखा जो मूल रूप में अगर देखें तो वो काशी नागणी प्रचारणी सभा द्वारा प्रकाशित हिंदी शब्द सागर है उसकी भूमिका के रूप में लिखा गया था। और ये इनका जो समय निर्धारण है काल विभाजन का, आदिकाल वीरगाथा काल 1050 से 1375, पूर्व मध्य काल भक्ति काल विक्रम संवत 1375 से 1700 विक्रमी, उत्तर मध्य काल जिसको रीति काल नाम दिया गया विक्रम संवत 1700 से 1900 विक्रमी, आधुनिक काल जो गद्य काल है वो विक्रम संवत 1900 से लेकर के अब तक। तो प्यारे विद्यार्थियों, ये था आपके रामचंद्र शुक्ल जी द्वारा काल विभाजन किस प्रकार से किया गया और क्या-क्या नाम दिए गए। अब हम थोड़े से इसके विद्वानों के द्वारा जो मतभेद है वह समीक्षा हम कह सकते हैं कि वो किस प्रकार से इन्होंने की है, तो अब हम आगे देखते हैं।
तो चलिए प्यारे विद्यार्थियों, अब हम आगे देखते हैं। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने जो वीर गाथा काल नाम दिया था, उस संदर्भ में कई विद्वान हैं, कई समीक्षक हैं, वो उनका विरोध करते हैं। और ये जो विरोध का कारण था वो क्या था, ये देखते हैं प्यारे विद्यार्थियों। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी द्वारा इस काल यानी जो आदिकाल या जिसको हम वीर गाथा काल उन्होंने नाम दिया, इसमें कुछ उपलब्ध रचनाओं को साहित्यिक न मान करके उनका परित्याग किया जाना, यह महत्वपूर्ण बिंदु है प्यारे विद्यार्थियों। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने क्या किया कि आदिकाल से संबंधित जो वीर गाथा काल से संबंधित कुछ उपलब्ध रचनाएं थे उस समय की, उनको साहित्यिक रचनाएं नहीं मानी और उनको उनकी तरह से एक तरह से उनके द्वारा उन्होंने उपेक्षा कर दी उनकी, उनको साहित्य की श्रेणी में नहीं माना और उनका परित्याग किया जाना, ये विद्वानों में जो है विरोध का कारण बना। देखिए कैसे आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने जैन धर्म, उस समय आदिकाल में जो जैन धर्म की जो ग्रंथ थे उनको जैन धर्म आदि से संबंधित विभिन्न रचनाओं को धार्मिक या सांप्रदायिक मान करके साहित्यिक कृतियों से अलग कर दिया, जिसका विरोध करते हुए आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने, जिनका विरोध किसने किया, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने उन रचनाओं को इस काल में सम्मिलित करने या विवेच्य करने पर जोर देते हुए और शुक्ल जी के मत को खंडित करते हुए अपने निम्नलिखित विचार प्रकट किए थे। प्यारे विद्यार्थियों, इस पंक्ति से, इन पंक्तियों से आपको क्या समझ में आया? देखिए, मैंने कहा कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने आदिकाल या वीर गाथा काल से संबंधित कुछ एक रचनाएं थी जिनको साहित्यिक रचनाएं उन्होंने नहीं माना, एक तरह से उनका परित्याग कर दिया, ये एक बिंदु है। और उसमें देखिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने जो जैन धर्म से संबंधित जो रचनाएं थी उस काल की, यानी आदिकाल के समय की जो जैन धर्म की जो रचनाएं थी, उनको उन्होंने आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने क्या किया, इन्होंने जैन धर्म से संबंधित विभिन्न रचनाओं को धार्मिक या सांप्रदायिक माना कि ये धर्म की रचनाएं हैं, ये जैन धर्म के मुनियों द्वारा लिखी गई रचनाएं हैं, तो ये धार्मिक रचनाएं हैं, सांप्रदायिक रचनाएं हैं, तो ये मान करके साहित्यिक कृतियों से उनको अलग कर दिया, यानी हिंदी साहित्य के इतिहास में इन्होंने उन रचनाओं को स्थान नहीं दिया। तो ये कारण क्या था, इस कारण से क्या हुआ कि उनको अलग कर दिया कि ये जैन धर्म की जो ग्रंथ है, ये जैन धर्म की रचनाएं हैं, ये धार्मिक है, तो इनको साहित्यिक रचना में नहीं लेना, नहीं शामिल करना चाहिए। तो इसका विरोध सबसे पहले आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने किया। आचार्य शुक्ल जी के बाद हुए थे ये आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी, उन्होंने उन रचनाओं को भी इस काल में सम्मिलित करने पर जोर दिया। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने तर्क किया कि शुक्ल जी को इन रचनाओं को भी अपनी साहित्यिक रचना के रूप में इनको मानना चाहिए। किन रचनाओं को? जो जैन धर्म संबंधी जो रचनाएं जिनको आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने यह कह करके टाल दिया या यह कह करके परित्याग कर दिया कि ये रचनाएं जैन धर्म की जो रचनाएं हैं वो केवल धार्मिक रचनाएं हैं, सांप्रदायिक रचनाएं हैं, इनको साहित्य की श्रेणी में हम नहीं रख सकते। तो ये विरोध सबसे पहले आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने किया प्यारे विद्यार्थियों। तो इन रचनाओं को भी इस काल में सम्मिलित करने, शामिल करने और आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी के मत को उन्होंने क्या किया, खंडित किया, तोड़ा। ठीक है, तो अपने विचार प्रकट किए आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने। तो ये जो विचार है वो, ये बात जो इन्वर्टेड कोमा में यानी उद्धरण चिन्ह में जो बात कही जा रही है वो आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का विचार है। प्यारे विद्यार्थियों, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने क्या कहा इस संदर्भ में कि वस्तुतः शुक्ल जी का तर्क निराधार है। ये कौन कह रहे हैं? आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी। किसके संबंध में? आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी के जो विचार है जैन धर्म से संबंधित ग्रंथों को साहित्यिक रचना न मानना, तो उस संबंध में शुक्ल जी, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी कहते हैं कि वस्तुतः शुक्ल जी का तर्क निराधार है, कोई आधार नहीं है इसका, क्योंकि धार्मिक रचनाओं में यदि साहित्यिक तत्व नहीं हो सकता। क्या इस बात का तर्क करते हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी जी? प्यारे विद्यार्थियों समझना कि धार्मिक रचनाओं में यदि साहित्यिक तत्व नहीं हो सकता तब तो समस्त भक्तिकालीन साहित्य को धार्मिक काव्य होने के कारण हिंदी साहित्य के इतिहास से निकाल देना पड़ेगा। ये बात कह दी हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने। अगर भाई इनको अगर धार्मिक रचनाएं अगर मानते हैं जैन धर्म को, तो ये तर्क शुक्ल जी का निराधार है। क्यों? क्योंकि ये धार्मिक रचना यदि साहित्यिक तत्व अगर नहीं है धार्मिक रचनाओं में, तो फिर जो भक्तिकालीन जो साहित्य है वो तो पूरा ही धार्मिक साहित्य भरा पड़ा है। उसमें तो जो भक्त संत काव्य धारा जो भरी पड़ी है, ज्ञानाश्रय या निर्गुण और सगुण जो विचारधारा के कवि हैं, उनकी तो सारी रचनाएं ही भक्ति की रचनाएं हैं, धार्मिक रचनाएं हैं, तो फिर उनको तो हिंदी साहित्य से बिल्कुल निकाल ही देना चाहिए। ये तर्क किया हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने शुक्ल जी के इस मत के बारे में। तो आशा करता हूं आपको समझ में आ गया होगा। तो हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने इसका खंडन किया। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने मिश्र बंधुओं द्वारा, जो मिश्र बंधु थे मैंने बताया था, गणेश बिहारी, श्याम बिहारी, सुखदेव बिहारी, जिन्होंने मिश्र बंधु विनोद नामक ग्रंथ लिखा हिंदी साहित्य के इतिहास का, तो मिश्र बंधुओं द्वारा आदिकाल के भीतर जिन रचनाओं को जैन धर्म की तत्व निरूपण संबंधी रचनाएं कह करके इस काल में विवेच्य नहीं माना, यानी मिश्र बंधुओं ने जो आदिकाल में जिन रचनाओं को जो जैन धर्म से संबंधित रचनाएं थी उनको तत्व निरूपण संबंधी रचनाएं कही। किसने? आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने। और कब कही? जो मिश्र बंधुओं का जो इतिहास था उनको देखते हुए, उनको पढ़ते हुए, उनका निरीक्षण करते हुए आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने क्या कहा कि आदिकाल के भीतर जिन रचनाओं को मिश्र बंधुओं ने जैन धर्म के तत्व निरूपण संबंधी रचनाएं कह करके इस काल में उनको विवेच्य नहीं माना।
वहां भागवत को परवर्ती बताया। भागवत जो ग्रंथ था दसम स्कंद का, वो जो भागवत ग्रंथ था उसको परवर्ती बता दिया कि ये तो बाद की रचना ही है। और वर्तमाल, वर्तमाल जो रचना है वो अक्रम फैज की रचना है। और समनंत सार, समंत सार, क्षमा करना, समंत सार जो रचना है साईदान चारण की रचना है। ये साईदान चारण की रचना समंत सार और अक्रम फैज की रचना वर्तमाल, इसको उन्होंने केवल नोटिस मात्र ही कह करके इस काल में उसको विवेच्य नहीं किया, यानी हिंदी साहित्य के इतिहास में उसको शामिल नहीं किया। तो ये भी एक बात थी आचार्य शुक्ल जी की विरोध करने की, आचार्य प्रसाद द्विवेदी जी द्वारा या अन्य समीक्षकों के द्वारा कि भाई आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने मिश्र बंधुओं द्वारा जो रचनाएं जैन धर्म की तत्व निरूपण संबंधी रचनाएं थी उसको उस काल में यानी हिंदी साहित्य के काल में उसको विवेच्य नहीं माना आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने, उसको स्थान नहीं दिया। और साथ ही साथ जो भागवत जो रचना थी उसको परवर्ती बता दिया शुक्ल जी ने। फिर वर्तमान जो अक्रम फैज की रचना थी और समंतसार जो साईदान चारण की रचना थी उसको उसको इन ग्रंथों को आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने केवल नोटिस मात्र कह करके इसको स्वीकार किया, उसको हिंदी साहित्य के इतिहास में जो है जगह नहीं दी, स्थान नहीं दिया कि ये ग्रंथ नहीं हो सकते, ये तो नोटिस मात्र है। तो इस प्रकार से ये भी एक विरोध का कारण बना। इस काल में विवेच्य उनको नहीं माना, यानी विवेचना करने योग्य नहीं माना, विवेच्य माना विवेचना करने योग्य नहीं माना। केवल वर्तमान और समंतसार को आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने केवल नोटिस मात्र ही कह करके उसको छोड़ दिया। तो ये बात समझ में आ गई होगी आपको। दूसरा देखिए बिंदु, बारह रचनाओं के आधार पर वीर गाथा काल का नामकरण। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने बारह रचनाएं ली और इन बारह रचनाओं के आधार पर इन्होंने वीर गाथा काल नाम है वो दिया। देखिए प्यारे विद्यार्थी, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने इन बारह रचनाओं में जो उपयुक्त बारह रचनाएं हैं इनमें देखो बीसलदेव रासो और खुसरो की पहेलियां, बीसलदेव रासो, खुसरो की पहेलियां और विद्यापति की पदावली, इनको छोड़ करके, किनको किनको छोड़ा इन्होंने? बीसलदेव रासो को, खुसरो की पहेलियां और अमीर खुसरो जो है उनकी पहेलियां और विद्यापति की पदावली जो ग्रंथ है, पदावली, विद्यापति की पदावली, विद्यापति ने और भी रचनाएं लिखी थी जिसमें कीर्तिलता, कीर्ति पताका है, वो आगे है। तो उन, उन, उन्होंने विद्यापति की पदावली को छोड़ा, बीसलदेव रासो को छोड़ा और खुसरो की पहेलियां, इनको छोड़ करके शेष जो नौ रचनाएं हैं जिनमें देखिए रचनाओं के नाम आपको याद रखने पड़ेंगे। विजयपाल रासो, विजयपाल रासो, दूसरा हमीर रासो, हमीर रासो, तीसरी कीर्तिलता जो कि विद्यापति की रचना है, चौथी कीर्ति पताका, ये भी विद्यापति की रचना है प्यारे विद्यार्थियों, खुमान रासो, जो कि दलपति विजय की रचना है, और पृथ्वीराज रासो जो चंदबरदाई रच, चंदबरदाई की रचना है, जयचंद प्रकाश, जय मयंक जस चंद्रिका, जयचंद प्रकाश, जय मयंक जस चंद्रिका, परमाल रासो जगनी की जो रचना है, ये लगभग नौ ग्रंथ है। इनको इन्होंने वीर गाथात्मक माना, यानी ये वीर गाथात्मक रचना है, ग्रंथ है। तो विजयपाल रासो, हमीर रासो, कीर्तिलता, कीर्ति पताका, खुमान रासो, पृथ्वीराज रासो, जयचंद प्रकाश, जय मयंक जस चंद्रिका, परमाल रासो। तो इस प्रकार से ये कितनी रचनाएं हो गई प्यारे विद्यार्थियों? नौ रचनाएं। तो इन नौ रचनाओं को उन्होंने आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने इनको वीर गाथात्मक रचना मानी। और अतः उन्होंने शुक्ल जी, उन्होंने मतलब यहाँ शुक्ल जी ने, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने परवर्ती विशेष को आधार मान, किसको माना? परवर्ती, यानी उस युग की जो परवर्ती थी या इन ग्रंथों में जो परवर्ती जो विशेषता उन्होंने देखी, तो परवर्ती विशेष को आधार मान करके इस काल का नाम, इस काल का मतलब आदिकाल का, आदिकाल का नाम इन्होंने वीर गाथा काल नाम दिया। तो आचार्य शुक्ल जी ने इन बारह रचनाओं को पढ़ा, देखा, इन अनुसंधान किया, यानी इसमें शोध किया कि ये जो बारह रचनाएं हैं वो वीर वीर गाथात्मक, यानी इसमें वीरों की कथा है, कहानी है, घटना है, इसमें ये घटनाक्रम वीर वीरता से युक्त है। इसीलिए इन ग्रंथों को, इन बारह ग्रंथों को आधार लेकर के आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने आदि काल को वीर गाथा काल नाम दिया। प्यारे विद्यार्थियों, आपको समझ में आ गया होगा क्यों नाम दिया कि इन बारह रचनाओं को इन्होंने वीर गाथात्मक माना, यानी इसमें वीरता से ओतप्रोत घटनाएं हैं, कहानी है, कथा है। इस आधार पर आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने आदि काल का नाम वीर गाथा काल नाम दिया। और उसका समय उन्होंने क्या निर्धारण किया? संवत 1050 से संवत 1375 तक, यानी 1050 से लेकर के 1375 तक का जो समय था वो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी के अनुसार वीर गाथात्मक काल था, वीर गाथा काल था। परंतु इनमें से अनेक जो रचनाएं हैं वो परवर्ती काल की प्रमाणित हो चुकी है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने जो इनका समय निर्धारण किया एक हजार पचास से लेकर के तेरह सौ पिचहत्तर तक का, ये समय निर्धारण किया वीर गाथात्मक यानी आदिकाल के लिए। तो ये जो रचनाएं इन्होंने स्वीकार की थी वो प्यारे विद्यार्थियों एक हजार पचास से तेरह सौ पिचहत्तर तक का जो समय था, इससे कई रचनाएं आगे की निकल जाती है, यानी अनेक रचनाएं परवर्ती काल की यानी आगे की रचनाएं जिसको हम भक्ति काल की कह सकते हैं, तो वो रचनाएं प्रमाणित हो चुकी है। तो इस कारण से ये इनका जो मत था वो थोड़ा सा खंडित होता है यहाँ। इस संबंध में समीक्षकों के निम्न निम्नलिखित तर्क दे रखे हैं कि भाई अगर ये जो कुछ रचनाएं है वो प्रवृत्ति काल की सिद्ध हो रही है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने जो इनका समय 1050 से 1375 माना है, लेकिन कई रचनाएं हैं इनमें से वो परवर्ती काल की यानी बाद के काल की है, तो इसीलिए समीक्षकों ने तर्क दिए हैं। तो प्यारे विद्यार्थियों, आज हम एक ही तर्क को ले रहे हैं, बाकी वाले तर्क वो अगले वीडियो में लेंगे, क्योंकि अगर सारे बताएंगे तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। तो देखिए प्यारे विद्यार्थियों, पहले इस संबंध में हम एक तर्क देखते हैं कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने वीर गाथा काल को संवत 1050 से 1375 विक्रमी तक माना। यह बात हमने मान ली, यह शुक्ल जी स्वीकार करते हैं। शुक्ल जी ने आदि काल को यानी वीर गाथा काल को संवत 1050 से लेकर के 1375 विक्रमी तक माना। विक्रमी है, ईस्वी सन नहीं है, ध्यान रखना। और विद्यापति का काल विक्रम संवत की 15वीं शताब्दी से आरंभ होता है। विद्यापति का जो समय है वो विक्रम संवत 15वीं शताब्दी से आरंभ होता है। और स्वयं शुक्ल जी ने भी इस बात का उल्लेख किया है अपने इस ग्रंथ में कि विद्यापति को संवत 1460 ईस्वी में, संवत चौदह ईस्वी नहीं है, क्षमा करना, 1460 विक्रम संवत में तिरहुत के राजा, तिरहुत के राजा शिव सिंह के यहाँ होना बताया। यानी वर्तमान समय में उस समय वो 1460 विक्रमी में तिरहुत के राजा शिव सिंह के यहाँ विद्यापति मौजूद थे। अतः विद्यापति को वीर गाथा काल का कवि मानना उपयुक्त नहीं है। क्योंकि क्यों नहीं है उपयुक्त प्यारे विद्यार्थियों कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी वीर गाथा काल का जो समय है वो 1050 से 1375 विक्रमी निर्धारित करते हैं, जबकि विद्यापति का समय यहाँ पर पंद्रहवीं शताब्दी के, पंद्रहवीं सदी के यानी विक्रम संवत पंद्रहवीं सदी के आसपास शुरू होता है। तो वो खुद ये कहते हैं कि 1460 विक्रमी में वो राजा शिव सिंह के यहाँ रहते थे, तो फिर ये जो समय है वो कहाँ मैच हो रहा है, कहाँ मिल रहा है। 1050 से 1375 तक वीर गाथा काल समाप्त हो जाता है, उसके बाद में आगे भक्ति काल शुरू हो जाता है। तो विद्यापति को ये लोग, ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी इसमें वीर गाथा काल में इनकी रचनाएं कीर्तिलता और कीर्ति पताका जो रचना है इनको लेते हैं। तो ये कहाँ ये इसका संयोग हो सकता है, किस प्रकार से ये इनका मेल हो सकता है। तो इसीलिए विद्वानों ने ये तर्क दिया, ये समीक्षा की, क्योंकि स्वयं शुक्ल जी ने इस बात को माना है कि विद्यापति 1460 विक्रमी में तिरहुत के राजा शिव सिंह के यहाँ वो समय थे। तो एक तरफ तो ये कह रहे हैं कि 1460 में थे, तो दूसरी तरफ यहाँ पर ये बात आ रही है कि 1050 से 1375 तक वीर गाथा काल ही था, उसके बाद में भक्ति काल शुरू हो गया, उत्तर मध्य जो पूर्व मध्य काल ये जो शुरू हो गया। अब यहाँ पर ये समीक्षा समीक्षकों ने इस बात को खंडित किया। तो प्यारे विद्यार्थियों, आशा करता हूँ समझ में आ गया होगा।
तो आज जो है इस संबंध में जो समीक्षकों के जो निम्नलिखित तर्क है वो आज हम एक ही ले रहे हैं, बाकी के तर्क अगले वीडियो में लेंगे, क्योंकि सारे लेंगे तो अभी वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, तो आपके पढ़ने में भी जो है आपको दिक्कत होगी, काफ़ी लंबा हो जाएगा, इसलिए तो आज तक के आज वो यहाँ तक ही आपको ठीक से समझना है। तो आप चाहो तो एक बार इसका स्क्रीनशॉट है वो खींच लीजिए। प्यारे विद्यार्थियों, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये, और हिंदी साहित्य का काल विभाजन ये आपका बीए फर्स्ट ईयर में भी और थर्ड ईयर में दोनों में ही काम आने वाला है। और वैसे ये ये जो हिंदी साहित्य का इतिहास है वो तो हिंदी के विद्यार्थियों के लिए जो एक तरह से महत्वपूर्ण चीज़ है, ये तो आना ही चाहिए, तो इसकी जानकारी तो आपको होनी ही चाहिए। हिंदी साहित्य का इतिहास, चार कालखंडों के कौन कौन से प्रवृत्तियाँ, विशेषताएं, ये सब आपको होनी, ध्यान में होनी चाहिए, तो इसलिए ये महत्वपूर्ण है। तो आशा करता हूँ आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा। और अगले वीडियो में हम ये जो तर्क वाला यहाँ हम छोड़ रहे हैं भाग, इस संबंध में जो समीक्षकों के तर्क है वो एक हमने देख लिया, बाकी के तर्क हम और देखेंगे। साथ ही साथ रा, डॉक्टर रामकुमार वर्मा जी के, डॉक्टर गणपति चंद्र के अगर हो, होगा तो हम वो भी हम लेंगे। तो और अंत में निष्कर्ष भी हमें इसका निकालना है। तो ये जो बाकी के जो उत्तर है वो हम आगे की वीडियो में लेंगे। आज के लिए बस इतना ही। इसको ठीक प्रकार से पढ़े, समझे, नोट्स नोट आप करते रहे इसको और याद भी करें। चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय भारत, जय हिंदी। धन्यवाद विद्यार्थियों।